नमस्कार, आप सभी का हमारे चैनल techlagao anganwadi में स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में Poshan Tracker का 18.2 का नया अपडेट आया है, उसके बारे में हम बात करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए और वीडियो को शेयर करिए और लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहले प्ले स्टोर पर चलेंगे और यहाँ पर सर्च बार पर सर्च करेंगे Poshan Tracker. जैसे ही हमने Poshan Tracker लिखकर सर्च किया, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो है नया अपडेट शो हो रहा है। अपडेट का ऑप्शन आ रहा है। 15 फरवरी का अपडेट ये आया है 2023। अपडेट में क्या है, इस वाली एरो पे क्लिक करते हैं। ये 18.2 का अपडेट है। तो इसमें क्या नया है, इस अपडेट में क्या आया है? Added new menu to mark beneficiary as deceased. अभी हम Poshan Tracker ऐप में खोल के दिखाएंगे। Updated VHND and CBE forms, जो VHND और CBE form होते हैं उनको भी अपडेट किया गया है, उसमें कुछ बदलाव किए गए हैं। AWC infra form updated, AWC infra का भी कुछ अपडेट है। माइनर बग फिक्सेस और ऐप ऑप्टिमाइजेशन, ये तो आपका जो है होता ही रहता है हर अपडेट में ही। तो चलिए यहाँ से हम अपडेट कर लेते हैं। अपडेट पर क्लिक करेंगे तो ये हमारा अपडेट होने लगेगा। तो देखिए हमारा Poshan Tracker ऐप जो है कुछ इस तरह से अपडेट हो चुका है। अब यहाँ पे ओपन लिख कर आ रहा है, आप चाहें तो यहाँ से ओपन कर सकते हैं डायरेक्टली, नहीं तो यहाँ से सिंपली हम इसको बैक कर देंगे और जो है यहाँ से Poshan Tracker ऐप open करेंगे होम स्क्रीन से। तो जैसे ही हमने Poshan Tracker ऐप open किया, उसके बाद हमारे सामने कुछ ऐसा आएगा। ये तो बिल्कुल पहले जैसा ही आ रहा है जैसा आता था हमारा। सबसे पहले बेनिफिशरीज पे जाएंगे। बेनिफिशरीज पे जैसे ही गए, उसके बाद किसी भी लाभार्थी का जो है ओपन करेंगे। जैसे हमने किसी भी लाभार्थी का ओपन किया, उसके बाद उनके नाम के आगे जो तीन डॉट है उस पर क्लिक करके और फिर अपडेट प्रोफाइल पे जाएंगे। जैसे ही अपडेट प्रोफाइल पे हम जाते हैं तो आप यहाँ से देख सकते हैं, यहाँ पर जो है वो ऑप्शन रहता था एक Beneficiary डिजीज्ड का। Beneficiary डिजीज्ड का ऑप्शन, अगर किसी भी Beneficiary की मृत्यु हो गई है तो एक ऑप्शन मिलता था और एक उसके सामने बॉक्स रहता था, वो यहाँ से हट चुका है। तो आप Beneficiary डिजीज नहीं कर सकते यहाँ से। और मैं आपको दिखा देती हूँ, फिर से किसी भी लाभार्थी के आगे तीन डॉट पे क्लिक करेंगे, जब अपडेट प्रोफाइल पे जाएंगे, अपडेट प्रोफाइल पे जाएंगे तो यहाँ पर जो है इनके में भी जो है किसी में भी डिजीज्ड Beneficiary का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो वो ऑप्शन जो है चेंज कर दिया गया है। वो अब आपका कहाँ से मिलेगा, सिंपली आपको जो नाम के आगे तीन डॉट है उसी पर क्लिक करना है और देखिए अलग से एक ऑप्शन मिलेगा आपको Beneficiary डेड का।
यानी अगर Beneficiary की मृत्यु हो गई है तो यहीं से अब आपको ऑप्शन मिलेगा। इसके साथ update profile, add growth and nutrition detail, growth monitoring, add vaccination detail और नीचे Beneficiary डेड। तो यही जो है चेंज हुआ है। मैं आपको इसमें भी दिखा देती हूँ। चिल्ड्रन तीन से छः मंथ में जैसे ही नाम के आगे तीन डॉट करेंगे, ये देखिए Beneficiary डेड। तो यही जो है अपडेट में हुआ है, चेंज हुआ है, थोड़ा सा बदलाव हुआ है। और फिर मोर पे जब जाएंगे, मोर पे जैसे ही हम जाते हैं, इवेंट्स पे जाएंगे। इवेंट्स पे जैसे ही जाएंगे, यहाँ पे CBE और VHND दिख रहा है। तो VHND वाला फॉर्म मैं आपको दिखा देती हूँ। जो VHND है उसमें क्या VHND ऑर्गेनाइज किया गया, यस आ रहा है, डेट ऑफ इवेंट आ रहा है, उसके साथ कितने लोग उपस्थित थे VHND में, और AWW present on VHND, anganwadi present थी, तो यहाँ से यस करके यहाँ से ये सारी जानकारी फिल के फिर, अ, फिल करके आपको फिर से सबमिट करना होगा। Village health and sanitization day से आ रहा है ये। बैक चलेंगे। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखने के लिए धन्यवाद।